अगर आपका पेट और आपके पैर कुछ ऐसे दिखते हैं तो उसका कारण है यहां की मास पेशियों का धीला होना पहले तो मेरा दिल करता है इन अकास जैसे सो कॉल्ड योगीज को अनाटमी और फिजियोलोजी के दो-चार लेसन दे ही दूँ ताकि सिखा सकूँ कि मसल किसे कहते हैं और फैट किसे कहते हैं भाई साब जो आपका धीला होके लटक रहा है वो आपकी मास पेशिया या मसल नहीं है वो आपकी fat है, body में access store हो गए है और उन area में store हुए है यहाँ nature को लगता है कि वो right area है आपकी मर्जी से नहीं हुए, आपकी मर्जी से नहीं जाएंगे और सबसे बड़ी बात, belly muscle की exercise नहीं है आप इसमें hip flexor को train कर रहे हो आप इसमें adductor, abductor muscles को train कर रहे हो इसकी भी आप primarily mobility training कर रहे हो fat loss की कोई exercise नहीं हो रही और plank से कब पेट अंदर होने लगा अगर plank से पेट अंदर होता तो सारी दुनिया आप तब fit हो चुकी होती यह दुनिया की सबसे technically असान exercise है कुछ नहीं करना, body को सिर्फ old करना है उससे आपके transverse abdominal muscle strengthen होते हैं लेकिन अगर किसी की body में 20-30 kg extra fat है उसका क्या करोगे तो भाई साब ऐसे अकाश जैसे अनपर्ड योगीस की बात सुनने से पहले खुद research करो, मैं तो यह कहता हूँ कि मुझे मत सुनो खुद पढ़ाई करो, खुद दिमाग लगाओ और सोचो कि अगर कोई चीज बहुत असान लग रही है probably वो जूट है